हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं veg burger. हम रमादान स्पेशल यह रेसिपी लेकर आए हैं और आप देख सकते हैं कि काफ़ी टेस्टी बर्गर बनके तैयार हुआ है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इसके लिए देखिए मैंने ले लिया एक पैन और इसमें मैं डाल दूँगी लगभग दो चम्मच तेल और एक चम्मच लगभग हम डाल देंगे कटा हुआ अदरक। अदरक को पहले इस तरह से हम सोते कर लेंगे। एक चम्मच लगभग डाल देंगे कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च को भी इस तरह से हम सोते कर लेंगे। अब यहाँ पे हम डाल देंगे चॉप्ड गाजर, कैरोट बोलते हैं इसे हम। इसे भी अच्छी से हम इस तरह से चलाते जाएंगे और फ्राई करते जाएंगे। याद रखिए गैस की फ्लेम को अभी हमें हाई में रखना है और सिर्फ दो मिनट के लिए प्रोसेस हमें करना है। दो मिनट के अंदर हमारी जो गाजर है वो हल्की सी पक जाएगी, क्रंची हो जाएगी। बस इतना ही हमें करना है। अब यहाँ पे मैं डाल दूँगी चॉप्ड बीन्स। बीन्स को भी हम गाजर के साथ मिक्स कर लेंगे और इसी तरह से सोते करते जाएंगे। तो ये टोटल प्रोसेस दो मिनट का है। हाई फ्लेम में रखेंगे हम गैस की फ्लेम को और रखते हुए इसे हम ये प्रोसेस करेंगे। सब्जी को हल्की क्रंची करनी हमें और हल्का सा इसका कच्चापन दूर हो जाएगा, बस इतना ही हमें करना है। तो ये देखिए सब्जी हमारी क्रंची हो गई है, दो मिनट हो चुके हैं। तो इस टाइम पे मैंने गैस के फ्लेम को बंद कर दिया है। अब हम सब्जी को हल्का ठंडा करेंगे, तब तक हम आगे की प्रोसेस करेंगे। तो आप देख सकते हैं एक बाउल में मैंने चार सीजे हुए आलू ले लिए हैं, बॉइल्ड आलू हैं। इन आलू को सबसे पहले हम मेसर की हेल्प से इस तरह से मेस कर लेंगे। हमने आलू को मेस कर लिया है। अब हम डाल देंगे यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक कम बेसी कर सकते हैं। वन बाई फोर टीस्पून मैंने डाल दिया है यहाँ पे गोल की काली मिर्च जिसे हम बोलते हैं। हाफ टी स्पून मैंने डाल दिया है यहाँ पे चिली फ्लेक्स। हाफ टी स्पून मैंने डाल दिया यहाँ पे ऑर्गेनो। दो चम्मच यहाँ पे मैं डाल दूँगी कॉर्नफ्लोर, जिससे हमारी जो टिक्की बनेगी वो काफ़ी क्रिस्पी बनेगी। अभी हम टिक्की बना रहे हैं बर्गर के लिए। दो चम्मच से हम तीन चम्मच लगभग यहाँ पे डाल देंगे ब्रेड क्रम्स और दो चम्मच हम डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया। अब हमने जो सब्जी को सोते करके रखा था ये सब्जी इसमें हम डाल देंगे। सब्जी को और आलू के मसालों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। इस तरह से हम मिलाते जाएंगे, इसे सारे मसाले सारी सब्जियां आपस में आलू के साथ मिक्स हो जाएगी। अब हाथों की हेल्प से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमारा टिक्की का मसाला बनके तैयार हो चुका है। मैंने हल्का सा तेल डाल दिया ताकि आलू हमारे हाथों में चिपके ना।
तो इस तरह से टिक्की का मसाला बनके तैयार है। अब हम इसे टिक्की का शेप देंगे। तो एक छोटा सा डो बॉल जैसा मैंने ले लिया टिक्की का, ये देखिए, और इस तरह से हथेली से हम इसे प्रेस करेंगे, देखिए, और सर्कल का शेप दे देंगे इसे हम। इस तरह से हमारी टिक्की बनके तैयार हो चुकी है। तो इसे हम साइड में रख देंगे। तो इस तरह से देखिए मैंने पांच टिक्की रेडी की है। तो देखिए मैं गैस के पास आ गई हूँ। मैंने एक पैन में पहले से तेल को गर्म करके रखा हुआ था। इस तेल में हम टिक्की को इस तरह से डाल देंगे और इसे अभी हम फ्राई करेंगे क्रिस्पी होने तक। तो फिलहाल मैं तीन टिक्की डाल रही हूँ और इसे भी क्रिस्पी करूँगी। तो ये तुरंत से क्रिस्पी हो जाती है, बिल्कुल भी समय नहीं लगता। तो आप देख सकते हैं हमारी टिक्की कितनी कलरफुल बन चुकी है, गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। इसका मतलब हमारी जो टिक्की काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी हो चुकी है। तो इसे हम तेल से निकाल लेंगे। तो इसे क्रिस्पी करने में मुझे तीन से चार मिनट लगे हैं। तो इसे से देखिए मैंने टिक्की को निकाल लिया एक प्लेट में। तो आप देख सकते हैं एक बाउल में मैंने ले लिया है मेयोनीज़। ये दो चम्मच मेयोनीज़ है और इस मेयोनीज़ में मैं डाल दूंगी मिंट सॉस। आप या घर में रेडीमेड भी ला सकते हैं मार्केट से और घर में भी बना सकते हैं। थोड़ी सी पुदीने की पत्ती ले लीजिए, उसे मिक्सर ग्राइंडर जार में डाल दीजिए और उसे पानी डाल के थोड़ा सा पीस लीजिए और इसे मिक्स कर लीजिए। इस तरह से मिंट मेयो घर में बनके तैयार हो जाता है और इसे हम बर्गर में यूज़ करेंगे। तो इसे मैं इस तरह से मिक्स करके एक बार साइड में रख दूँगी। अब यहाँ पे मैंने एक बर्गर ले लिया है जिसे हम इस तरह से कट कर लेंगे बीचों बीच और दो स्लाइस में इसे हम डिवाइड कर लेंगे। ये देखिए अब हम क्या करेंगे ना, इसमें लगाएंगे बटर। तो अच्छे से हम बटर लगा लेंगे क्योंकि इसे अभी हम सेकेंगे और सेकने से हम क्रिस्पी हो जाएगी, जो खाने में काफ़ी अच्छी लगेगी। तो अच्छे से पहले हम बटर लगा लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने दोनों में बटर लगा दिया है। अब हम गैस के पास आ गए हैं। मैंने एक पैन में इसे रख दिया है और इसे हम अब इसे अच्छा सा हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे, जिससे काफ़ी क्रिस्पी हो जाएगी। तो ये देखिए मैंने इसे सेक लिया है। अब हम बर्गर रेडी करेंगे, जिसके लिए देखिए मैंने कुछ सब्जियां ले ली है। टमाटर है और साथ में प्याज है और साथ में थोड़ी सी यहाँ पे पत्ते गोभी की मैंने ले ली है पत्तियाँ। इनको हम इस तरह से लगा देंगे ब्रेड के ऊपर, पाव के ऊपर।
अब हम प्याज की स्लाइसेस लगा देंगे, टमाटो स्लाइसेस भी इसी में लगा देंगे हम इस तरह से। थोड़े से यहाँ पे मसाले डालेंगे, थोड़ा सा नमक डाल देंगे एक चुटकी, थोड़े से यहाँ पे हम काली मिर्च डाल देंगे और थोड़ी सी यहाँ पे मैं डाल दूँगी चिली फ्लेक्स। अब ऊपर से हम थोड़ा सा लगभग एक चम्मच सॉस डाल देंगे, टमाटो केचप मैंने डाला है। अब यहाँ पे मैं लगा दूँगी टिक्की जो हमने अभी फ्राई करके रखी थी, काफ़ी क्रिस्पी हो चुकी है, इसे हमने इसमें रख दिया है। अब इसके ऊपर हम लगाएंगे चीज़ की स्लाइसेस। ये देखिए, एक चीज़ की स्लाइस मैंने रख दी है। अब ये जो दूसरा कटा हुआ पाव है इसमें हम मिंट मेयो लगा देंगे इस तरह से। देखिए, इससे काफ़ी क्रीमी फ्लेवर आएगा, बहुत ही अच्छा सा लगेगा खाने में बर्गर। अब इसके ऊपर हम यह पार्ट रख देंगे पाव का। अब हमने यहाँ पे एक पिक लगा दी है ताकि ये गिरे नहीं बिल्कुल भी, इनमें जो भी टिक्की है, ऑनियन वगैरह वो गिरे नहीं, इसलिए हमने यहाँ पे एक पिक लगा दी है। इस तरह से मार्केट जैसा लुक भी आ गया है। उम्मीद है आपको ये बर्गर वाली रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।